Projected, estimated and provisional balance sheet, ये वो टॉपिक है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप लोगों ने कई बार मुझसे पूछा कि सर एक वीडियो बना दीजिए कैसे बनाई जाती है projected, estimated and provisional balance sheet. तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है और आज हम एक और अर्निंग की अपॉर्चुनिटी के बारे में जानेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, जब हम प्रैक्टिस कर रहे होते हैं या जब हम अपनी लीगल कंसल्टेंसी फर्म चला रहे होते हैं तो हम हमारे पास ऐसे बहुत से क्लाइंट आते हैं जिनको लोन की रिक्वायरमेंट होती है और लोन की रिक्वायरमेंट के लिए कई बार बैंक Project Report मांगता है एंड उसके साथ साथ प्रोजेक्टेड, प्रोविजनल और Estimated Balance Sheet भी बैंक मांगता है। तो अब क्योंकि Project Report का हम लोग पहले देख चुके हैं, उसका अलग यूटिलिटी पड़ी हुई है और अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखा हुआ है लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आज इस वीडियो में हम देखेंगे projected, estimated and provisional balance sheet कैसे बनाई जाती है और ये इसका मतलब क्या होता है ये मैं आज नहीं बताऊंगा because इसके ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। हाँ, एक मोटा मोटा मैं आपको आइडिया दे देता हूँ। तीनों Balance Sheet में डिफरेंस जो होता है वो टाइमिंग का होता है कि कब आप कौन सी Balance Sheet बना रहे हैं। बनती Balance Sheet वैसे ही है, बस टाइमिंग की वजह से उसको प्रोविजनल, एस्टिमेटेड या फिर प्रोजेक्टेड बोला जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल अभी हमारा 2022-23 का फाइनेंशियल ईयर एंड हुआ है, ठीक है। अगर अभी आपकी Balance Sheet फाइनलाइज हो चुकी है तब तो उसको बोलेंगे एक्चुअल Balance Sheet, लेकिन अभी क्योंकि सिर्फ एक महीना भी नहीं हुआ है, बहुत लोगों की Balance Sheet अभी फाइनल नहीं हुई होगी, लेकिन हो सकता है आपको बैंक में सबमिट करना हो या किसी अथॉरिटी को सबमिट करना हो, तो अभी आप क्या करोगे, जो Balance Sheet बनाओगे, अकाउंट अभी फाइनलाइज नहीं हुए हैं, तो अभी जो आप Balance Sheet बनाओगे उसको बोलोगे provisional balance sheet. अगर ये फाइनल हो जाती तो ये एक्चुअल Balance Sheet हो जाती, बट अभी फाइनलाइज नहीं हुई है तो इसको बोलेंगे provisional balance sheet अगर आप अभी बना रहे हो 22-23 की। अच्छा, एस्टिमेटेड क्या होगा, अभी कौन सा फाइनेंशियल ईयर चल रहा है, 23-24। अगर बैंक आपसे बोले कि उसे 23-24 की Balance Sheet चाहिए तो उसको एक्चुअल में क्या बोलेंगे, Estimated Balance Sheet. 23-24 की Balance Sheet को क्या बोलेंगे, estimated balance sheet. Okay sir. और प्रोजेक्टेड क्या होगा, नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर कौन सा है, 24-25। तो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर से लेकर आगे जितने भी ईयर की आप Balance Sheet बनाओगे उसको बोलेंगे Projected Balance Sheet, मतलब फॉरकास्टिंग, एक अनुमान लगा के कि आने वाले सालों में इतनी सेल होगी, इतना एक्सपेंडिचर होगा, वो आप बताओगे किसको, बैंक को या किसी भी अथॉरिटी को, उसको बोलेंगे projected balance sheet. I hope clear हो चुका होगा। अब मैं आपको सीधे लेके चल रहा हूँ कैसे बनाया जाता है project projected estimated and provisional balance sheet, उसके बारे में करेंगे बात। तो देखिए, आज मैं आपको एक बहुत ही सिंपल तरीके से, मतलब आपको 10 से 15 मिनट लगेगा और आप प्रोविजनल, एस्टिमेटेड एंड प्रोजेक्टेड चार पाँच सालों की ऐसे ही बना ले जाओगे with the help of automatic Excel utility. सीधे मैं आपको लेके चल रहा हूँ अपनी एक्सेल यूटिलिटी के ऊपर। ये एक ऐसी यूटिलिटी है जिसमें आप provisional balance sheet, एस्टिमेटेड, उसके बाद प्रोजेक्टेड एक ईयर, दो साल, तीन साल, चार साल और पाँच साल, यानी कि टोटल सात सालों की Balance Sheet आप एक झटके में बना सकते हो, बस एक क्लिक से। अच्छा सर, आगे चलते हैं। ये है हमारा डैशबोर्ड। अब डैशबोर्ड में आपको क्या-क्या चीज़ें एंटर करनी है भाई, नाम क्लाइंट का, उसका एड्रेस, प्रोविजनल ईयर कब ख़त्म हो रहा है और एस्टिमेटेड ईयर कब एंड हो रहा है वो आपको बताना है। ठीक है सर। बिजनेस टाइप क्या है, प्रोपराइटर है, फॉर्म है, कंपनी है, वो बताना है। नेचर क्या है, ट्रेडिंग है, मैन्युफैक्चरिंग है, सर्विस प्रोवाइडर है, जो भी है, इंडियन रुपीज़। यहाँ पर आपको एजम्पशन देनी है और ये एजम्पशन का पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है because her nature of business के हिसाब से ये वेरी करता है। जैसे मैंने यहाँ पर दे रखा है कि टर्नओवर यानी कि सेल एवरी ईयर 20% से ग्रो करेगी। अगर अभी मान लीजिए हो रही है एक लाख तो नेक्स्ट ईयर एक लाख बीस हज़ार, नेक्स्ट ईयर फिर 20% से इंक्रीज हो जाएगी। तो वो मैंने एजम्पशन दे रखी है कि हर साल मेरी जो सेल है वो 20% से इंक्रीज हो जाएगी। आप अपने हिसाब से रख सकते हो। ठीक है सर। खर्चे कैसे बढ़ेंगे, तो मैंने यहाँ पर दे रखा है एस्टिमेटेड कि भाई 10% से खर्चे मेरे हर साल इंक्रीज होंगे, तो वो मैंने 10% कर दिया है। अच्छा, अब जो भी आप लोन लेने जा रहे हो उसका जो भी परसेंटेज है, मेरे केस में 11% है, आप जो भी आपका बैंक आपको बताएगा 8, 9, 10, वो आप यहाँ पर लिख सकते हो। ओके, उसके बाद जो अगला इंपॉर्टेंट पार्ट होता है एस्टिमेटेड में, चाहे वो प्रोजेक्टेड हो, आपको प्रॉफिट सेट करना होता है। अब देखिए जो मेरा नेचर ऑफ बिजनेस है उसके हिसाब से मैंने 12, 13, 14, 15, 16 ऐसे कर रखा है। आप चाहो तो यहाँ पर 7, 8, 9, 10, 11 ऐसे भी कर सकते हो, या हो सकता है कोई बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिटेबल बिजनेस हो तो आप 20, 21, 22, 23 भी कर सकते हो। सर ये हमेशा बढ़ता रहता है? जी हाँ, जब भी आप प्रोजेक्टेड बनाओगे तो जो नेट प्रॉफिट का जो रेशियो है वो एवरी ईयर इंक्रीज होना चाहिए, चाहे एक परसेंट, डेढ़ परसेंट, दो परसेंट, मतलब जो भी आपका नेचर ऑफ बिजनेस है उसके हिसाब से आपका जो प्रॉफिट परसेंटेज है वो एवरी ईयर इंक्रीज होना चाहिए। वरना आप खुद ही सोचो ना, बैंक लोन क्यों देगा भाई, आपका बिजनेस तो उतना ही चल रहा है। जब लोन नहीं था तब भी आपको टेन परसेंट का नेट प्रॉफिट हो रहा है, अब आपको बैंक ने लोन दे दिया तब भी दस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, तो भाई इससे अच्छा लोन मत लो। जब आपके नेट प्रॉफिट में कुछ इंक्रीज हो ही नहीं रहा है तो लोन लेके क्या करोगे। तो हमेशा आपको क्या करना है, नेट प्रॉफिट को चाहे तो एक परसेंट, डेढ़ परसेंट, दो परसेंट, जितना आप चाहो उस हिसाब से आप उसको इंक्रीज करना पड़ेगा। मैंने एवरी ईयर एक एक परसेंट का ग्रोथ दिखाया है। आप अपने हिसाब से कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर सेट करनी है। अब आइए सीधे मैं आपको लेके चल रहा हूँ यहाँ से provisional balance sheet के ऊपर। ये है हमारी provisional balance sheet. इससे पहले आपको क्या करना है, डेप्रिसिएशन के शेड्यूल में आइए और मैंने कुछ एसेट यहाँ पर ऑलरेडी लिख रखी हैं अपने नेचर ऑफ बिजनेस के हिसाब से, जो आपके ऊपर एप्लीकेबल है वो आप यहाँ पे लिख सकते हो, जो एप्लीकेबल नहीं है उसको आप सिंपली ज़ीरो करके छोड़ दीजिए। फर्नीचर नहीं है ज़ीरो कर दीजिए, ठीक है। कुछ छेड़छाड़ यहाँ पर नहीं करनी है। मेरे केस में ये सब चीज़ें हैं तो मैंने यहाँ पर लिख दिया, ठीक है सर। तो जैसे ही आप यहाँ पर एंटर करोगे सारे आने वाले सालों का डेप्रिसिएशन ऑटोमेटिक ये कैलकुलेट हो जाएगा, ठीक है सर। अब आते हैं प्रोविजनल। यहाँ पर प्रोविजनल एंड एक्चुअल मैंने दोनों लिख रखा है। क्यों? अगर आपकी Balance Sheet फाइनल हो चुकी है, अभी हमने डिस्कस करा है, अगर आपकी Balance Sheet फाइनल हो चुकी है तो आप यहाँ पर प्रोविजनल वर्ड को डिलीट कर देंगे, इसको आप डिलीट कर देंगे। क्यों? क्योंकि ये आपकी एक्चुअल Balance Sheet हो जाएगी, तो इसका कोई काम यहाँ पर नहीं रहेगा, तो इसको आप डिलीट कर दोगे। मेरे केस में अभी Balance Sheet फाइनलाइज नहीं हुई है तो यहाँ पर मैंने प्रोविजनल ऐड किया हुआ है। तो अगर ये आपकी एक्चुअल है तो आप प्रोविजनल वर्ड डिलीट कर दीजिएगा, अगर एक्चुअल नहीं है प्रोविजनल है तो यहाँ पर आप प्रोविजनल वर्ड लिखा रहने दीजिए। ओके, अच्छा अब देखिए, अब ये फर्स्ट ईयर है तो फर्स्ट ईयर का जो डेटा है ना ये आपको खुद से एंटर करना पड़ेगा। बाकी एस्टिमेटेड, प्रोजेक्टेड, एक साल, दो साल, तीन साल, ये सब अपने आप तैयार हो जाएंगे, कोई टेंशन नहीं लेनी है आपको। एक्चुअल मैंने क्यों नहीं, क्यों रखा हुआ है मैनुअल? क्योंकि भाई एक्चुअल तो नेचर ऑफ बिजनेस के हिसाब से चेंज होता रहता है, किसी में ज़्यादा खर्चे हैं, किसी के कम खर्चे हैं, किसी की सेल ज़्यादा है, किसी की सेल कम है, किसी के परचेज ज़्यादा होती है, किसी के कम होती है। तो आप अपनी नेचर ऑफ बिजनेस के हिसाब से आप टर्नओवर, क्लोजिंग स्टॉक, फिर परचेज, फ्रेट, ये सारी चीज़ें आप फर्स्ट ईयर में मैनुअली पुट करोगे, मैनुअली। उसी तरह आप यहाँ पर जब आओगे Balance Sheet में तो creditors, other payable, closing stock, debtors, supplier, cash bank balance, ये सारी चीज़ें आप अपनी नेचर ऑफ बिजनेस के हिसाब से खुद से एंटर करोगे। डेप्रिसिएशन ये ऑटोमेटिक उठा लेगा डेप्रिसिएशन शेड्यूल से। ठीक हो गया जी। तो फर्स्ट ईयर में आपको डेटा मैनुअली पुट करना पड़ेगा। उसके बाद क्या होगा, जैसे ही आप यहाँ पर डेटा पुट करोगे, अब आ जाते हैं एस्टिमेटेड पे। तो Estimated Balance Sheet ये मैंने किसके हिसाब से बनाई है, ये जो Balance Sheet मैंने बनाई है ये मैंने इस सोच के साथ बनाई है कि जो सीसी का अमाउंट है वो है मेरा पाँच लाख का, और जो मेरा टीएल अमाउंट है उसको भी मैंने पाँच लाख रखा हुआ है सिंप्लीफाई करने के लिए। ठीक हो गया जी। तो मैंने पाँच पाँच लाख के लोन के हिसाब से ये एस्टिमेटेड बना रखी है। आपका अगर लोन अमाउंट कुछ और है तो आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। कैसे करना है वो भी हम देखेंगे आराम से। ठीक है जी। अच्छा, अब आपको टर्नओवर कैसे सेट करना है भाई, आप आपने यहाँ पे डाल दिया है अपना एक्चुअल टर्नओवर या फिर प्रोविजनल वाला। अगर आप इसको 40 लाख कर दोगे ना, 40 लाख, तो ये ऑटोमेटिक एस्टिमेटेड भी चेंज हो जाएगा। और कैसे चेंज होगा, ये जो हमने यहाँ पर एजम्पशन दे रखी है ना, हमने ये बताया है कि हर साल हमारा टर्नओवर 20% से ग्रो करेगा, तो ये ऑटोमेटिक यहाँ पर 20% से ग्रो कर रहा है। अच्छा, अगर मैं यहाँ पर एज it is जैसे था वैसा छोड़ दूँ तो ये अपने आप ये भी चेंज हो जाएगा और आने वाले सालों का टर्नओवर भी अपने आप सेट हो जाएगा। ओके सर, ठीक है। अब आपको करना क्या है, देखिए इसमें हर साल आपको, भाई यहाँ तो आपको सारी चीज़ें मैनुअली फिल करनी है, बाकी एस्टिमेटेड और प्रोजेक्टेड में एवरी ईयर आपको कुछ चीज़ें मैनुअली डालनी पड़ेगी क्योंकि वो आपके बिजनेस के हिसाब से वेरी करेगा। क्या क्या चीज़ें, परचेज, स्टॉक की डिटेल, डेटर्स एंड क्रेडिटर्स, ये सारी चीज़ें आपको मैनुअली डालनी पड़ेगी। इसके अलावा जो आपका जो इंटरेस्ट है टर्म लोन का, अब आपको टर्म लोन क्या होता है, सीसी क्या होता है, ये अगर आपको नहीं पता है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, वहाँ पर मैंने पूरा डिटेल में डिस्कस किया हुआ है कि टर्म लोन क्या होता है, सीसी क्या होता है। मोटा मोटा मैं आपको बताऊँ, डे टू डे खर्चे के लिए, डे टू डे खर्चे के लिए अगर आप लोन लेते हो तो उसको बोलते हैं सीसी, और अगर कुछ आपको फिक्स एसेट्स परचेज करनी है तो उसके लिए जो लोन दिया जाता है वो होता है टर्म लोन। क्या होता है सर? Term loan. जब आप फिक्स एसेट्स को परचेज करने के लिए लोन लेते हो तो वो होता है टर्म लोन। ठीक हो गया जी। अब मेरे केस में देखिए क्या है, पाँच लाख की सीसी है और पाँच लाख का टर्म लोन है। अब टर्म लोन का इंटरेस्ट ये हर साल चेंज होता है, तो ये भी आपको यहाँ पर मैनुअली पुट करना पड़ेगा। सर ये कहाँ से निकलेगा, तो उसकी भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ये है ईएमआई कैलकुलेटर। मेरा लोन पाँच लाख का था, इंटरेस्ट ग्यारह परसेंट है, लोन का पीरियड पाँच साल का है और लोन की जो ईएमआई स्टार्ट होगी वो होगी एक जून 2023 से। अगर आपके केस में हो सकता है ये दस लाख का हो तो आप यहाँ पर दस लाख करेंगे तो ये ऑटोमेटिक देखिए हर साल का कैलकुलेट आपको करके दे देगा कितना क्लोजिंग बैलेंस है, कितना इंटरेस्ट है। मेरे केस में कितना है, मेरे केस में पाँच लाख है तो मैंने यहाँ पर पाँच लाख कर दिया।
और यहाँ पर ये देखिए इंटरेस्ट और क्लोजिंग बैलेंस आ गया। तो आपको यहाँ से देखकर यहाँ पर हर साल मैनुअली पुट करना है, ठीक है। सीसी का ऑटोमेटिक कैलकुलेट कर लेगा, बाकी सारे खर्चे ऑटोमेटिक आ जाएंगे। दूसरा मिसलेनियस एक्सपेंडिचर, ये अदर एक्सपेंडिचर है। हमेशा ध्यान रखना है जब भी आप एस्टिमेटेड बनाएंगे या प्रोजेक्टेड बनाएंगे तो हमेशा आपको क्या ध्यान रखना है कि मिसलेनियस एक्सपेंडिचर दस हज़ार से बीस हज़ार के बीच में ही होने चाहिए। मतलब अगर मैं इसको ऐसे बोलूँ जीरो से बीस हज़ार के बीच में, ये ध्यान रखिएगा कि बीस हज़ार के ऊपर ये नहीं होने चाहिए क्या मिसलेनियस एक्सपेंडिचर। क्यों? ये वो खर्चे होते हैं जो कहीं भी क्लासीफाई नहीं होते हैं, तो अदर एक्सपेंस होते हैं। तो अदर एक्सपेंस आप हमेशा कोशिश करेंगे कि हमेशा बीस हज़ार के नीचे ही होने चाहिए। ओके, अब वो आपको ऐसे नहीं करना है, देखिए मिसलेनियस एक्सपेंडिचर को आपको टच नहीं करना है, because यहाँ पर क्या लगा हुआ है फॉर्मूला। मैं इसको रेड कर दे रहा हूँ, रेड, इसको मैं कर दे रहा हूँ रेड, आपको टच नहीं करना है। मैं यहाँ लिख भी दे रहा हूँ do not touch, do not touch. आपको इसको चेंज करने के लिए बाकी फिगर्स को चेंज करना है। अभी मैंने क्या बताया है आपको कि परचेज और स्टॉक, तो मिसलेनियस एक्सपेंडिचर को अगर आपको कम ज़्यादा करना है तो आपको क्या करना है सर, अब जैसे ये स्टॉक है, परचेज है, अब परचेज को अगर आप कम करो, मैं यहाँ पर कम कर दे रहा हूँ परचेज को उनतीस लाख पचहत्तर हज़ार कर दे रहा हूँ, ठीक है। ये देखिए ये कितना हो गया है, सिक्सटी वन थाउजेंड हो गया। ओके, ये सिक्सटी वन थाउजेंड हो गया। अब, अब मैंने क्या बताया, ये आपको बीस हज़ार के नीचे रखना है। तो अब आप क्या कर सकते हो, या तो आप परचेज में चेंज करो या आप स्टॉक में चेंज करो, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, इसको थोड़ा सा बढ़ा के इकतीस लाख पच्चीस हज़ार कर दे रहा हूँ। ओ, ओ तो माइनस में चला गया, तो मैं और कम कर रहा हूँ इसको, इसको मैं थोड़ा सा कम कर रहा हूँ। अच्छा, और कम करना पड़ेगा। अब आप समझ रहे हो ना क्या हो रहा है, आपको परचेज और स्टॉक को चेंज करना है, तब तक चेंज करना है जब तक मिसलेनियस एक्सपेंडिचर बीस हज़ार के नीचे ना आ जाए। तो आप कोशिश करिए इसको दस से बीस हज़ार के बीच में रखने के लिए, और अकॉर्डिंगली आप अपनी परचेज को एडजस्ट कर सकते हैं। तो आप परचेज और क्लोजिंग स्टॉक में चेंज करेंगे तो मिसलेनियस एक्सपेंडिचर अपने आप चेंज हो जाएगा, और तब तक चेंज करना है जब तक ये बीस हज़ार मतलब दस हज़ार के बीस हज़ार के बीच में ये ना हो जाए। बाकी सारी चीज़ें में फॉर्मूला लगा हुआ है, आपको बिल्कुल टच नहीं करना है।
सीसी का बैलेंस हर साल पाँच लाख ही रहने वाला है। टर्म लोन का बैलेंस कम होता रहेगा। ये बैलेंस कैसे पता चलेगा? ये जो हमारी ईएमआई कैलकुलेटर है, ये देखिए यहाँ से आपको क्लोजिंग बैलेंस पता चल जाएगा। तो हर साल ये क्लोजिंग बैलेंस आपको यहाँ से उठा के Balance Sheet में भी पुट करना होगा। अच्छा, ड्राइंग्स क्या होती है हमें पता है, जो हम अपने पर्सनल खर्चों के लिए बिजनेस से पैसा निकालते हैं उसको बोलते हैं ड्राइंग्स। तो ये भी हर बिजनेस के नेचर के हिसाब से अलग-अलग होती है, तो ये भी आप एडजस्ट कर सकते हो अपने हिसाब से। ओके सर, अब देखिए सर, ये जो एस्टिमेटेड है या प्रोजेक्टेड है या तो इसमें हम कितना टर्नओवर रख सकते हैं कि हमें लोन मिलने में आसानी हो। तो देखिए कुछ बैंक क्या करते हैं, टर्नओवर का टेन परसेंट या ट्वेंटी परसेंट सी सी देते हैं। तो उस केस में आपको क्या करना है, अगर आपके दस लाख की सीसी है तो आपका टर्नओवर कम से कम एक करोड़ होना चाहिए। अगर दस लाख की सीसी है तो टर्नओवर कम से कम एक करोड़ के आसपास होना चाहिए। अब मेरे केस में क्या थी, मेरे केस में है पाँच लाख, तो मैंने कितना रखा है, फोर्टी टू लाख के आसपास रखा है। तो इसका अगर अगर अगर, अगर हम निकालेंगे दस पंद्रह परसेंट तो पाँच लाख के आसपास आ जाएगा। एक तो ये हो गया। दूसरा हमें क्या करना है, वर्किंग कैपिटल का एनालिसिस करना है। वर्किंग कैपिटल, वर्किंग कैपिटल ये जनरली कैसे निकालता है bank, current asset minus current liabilities. तो ये जैसे मुझे पाँच लाख की सीसी लेनी है तो ये कितना आ रहा है सर इसका टोटल, तो अगर मैं इसके टोटल की बात करूं तो ये आ रहा है पंद्रह लाख, और ये है करंट लाइबिलिटीज, इसको लेस करेंगे तो इसको इसमें से लेस करेंगे तो ये शुड पाँच लाख और अबव आना चाहिए। करंट एसेट को जब करंट लाइबिलिटी से माइनस करेंगे तो पाँच लाख या उससे ज़्यादा आना चाहिए, मतलब जितनी आप सीसी लेना चाहते हैं आपकी वर्किंग कैपिटल उससे ज़्यादा आना चाहिए। इसको हम लोग करंट रेशियो भी बोलते हैं, करंट रेशियो भी बोलते हैं। तो भाई करंट एसेट को आपने करंट लाइबिलिटी से माइनस करा तो जितनी आप सीसी लेने जा रहे हैं ये उससे ज़्यादा होना चाहिए। अब आपको उसी हिसाब से अपने डेटर्स, सप्लायर और क्रेडिटर्स सेट करने हैं। यहाँ पर भी आपको बैंक बैलेंस को टच नहीं करना है, ये ऑटोमेटिक अपडेट होगा। इसको मैं लिख देता हूँ do not touch, do not touch. Cash balance ये ऑटोमेटिक अपने आप एडजस्ट होगा।
तो इसको आप एज it is छोड़ दीजिएगा। बाकी चीज़ें आपको एडिट करनी है। कैसे करनी है एडिट, कि आपका जो करंट एसेट में से जब आप करंट लाइबिलिटीज़ माइनस करो तो वो आपका जो सीसी लेने जा रहे हो उससे ज़्यादा होना चाहिए। ठीक हो गया जी। वैसे तो मैंने ऐसे ही सेट किया हुआ है तो आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपने Estimated Balance Sheet बना दी, यहाँ से प्रोजेक्टेड एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल और पाँच साल ये ऑटोमेटिक बन जाएगी। आपको कुछ नहीं करना है, बस हर साल आपको आना है और क्या करना है, पहली चीज़ जो आपको ध्यान में रखनी है कि जो मिसलेनियस क्रेडिट है, मिसलेनियस एक्सपेंडिचर जो है, ये हमेशा दस हज़ार से बीस हज़ार के बीच में होना चाहिए। और ये करने के लिए आपको क्या करना है, या तो क्लोजिंग स्टॉक को एडजस्ट करना है या फिर परचेज को एडजस्ट करना है। ठीक है, और परचेज किसके हिसाब से सेट करनी है, टर्नओवर के हिसाब से। समझ में आ रहा है? Balance Sheet में क्या करना है हमें, Balance Sheet में कुछ चीज़ें हमें चेंज, चेंज करनी है। एक तो टर्म लोन का बैलेंस, ये हमें कहाँ से देख के डालना है, ये हमें देख के डालना है सर, ये जो हमारी ईएमआई कैलकुलेटर है यहाँ से देख के डालना है। ठीक है, और डेटर्स हमें सेट करना है, एडवांस सेट करना है, यहाँ पे सन्ड्री क्रेडिटर्स हमें सेट करना है, अदर पेबल सेट करना है। कैसे सेट करना है, जितनी भी हम सीसी लेने जा रहे हैं, जितनी भी हम सीसी लेने जा रहे हैं, जब करंट एसेट को करंट लायबिलिटी से माइनस करेंगे तो सीसी से ज़्यादा आना चाहिए, ऐसे आपको सेट करना है। ठीक हो गया जी। तो ये है छोटा सा वीडियो कि आप प्रोजेक्टेड एस्टिमेटेड कैसे बना सकते हैं। बहुत ही काम का ये सॉफ्टवेयर है, बहुत ही ज़्यादा इजी है। आपको सिर्फ क्या करना है इस सॉफ्टवेयर में, आपको बस प्रोविजनल और एक्चुअल Balance Sheet जो है आपकी वो आपको मैनुअली पुट करनी है। बाकी एस्टिमेटेड, सारे साल की प्रोजेक्टेड, ये सारे अपने आप यहाँ पर प्रिपेयर हो जाएगा। तो ये आपको कैसा लगा सॉफ्टवेयर मुझे ज़रूर बताइएगा। सर ये सॉफ्टवेयर हम कैसे ले सकते हैं, तो देखिए फ्रेंड्स, ये इजी सॉफ्टवेयर आपका हो सकता है सिर्फ वन फोर्टी नाइन रुपीज़ में। इसमें आप सात साल की Balance Sheet बना सकते हो, सेवन ईयर की, सिर्फ वन फोर्टी नाइन में हो जाएगा ये आपका। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ऑटोमेटिक, फुल्ली ऑटोमेटिक ये है। बस आपको मैंने आपको बताया क्या क्या चीज़ें आपको मैनुअली पुट करनी है। और इसके बाद आपके पास कोई क्लाइंट आता है तो आप मतलब वन फोर्टी नाइन क्या Projected एस्टिमेटेड बनाने का जो नॉर्मल फीस है मार्केट में वो है डेढ़ हज़ार से दो हज़ार, इवन लोग तीन हज़ार से चार हज़ार भी चार्ज करते हैं। मीन्स अगर आपके पास एक क्लाइंट भी आ गया ना तो वन फोर्टी नाइन तो बहुत छोटी चीज़ है। तो आप अपनी प्रैक्टिस में, अगर आप प्रैक्टिस करने के सोच रहे हैं या अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो अपने पोर्टफोलियो में एक और चीज़ ऐड कर लीजिए, provisional estimated and projected balance sheet. इसको बना के आप अपने क्लाइंट को दे सकते हैं और वहाँ से भी आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। कैसा लगा ये प्यारा सा वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले नॉलेजेबल वीडियो में।